हेलो बच्चों तो Bridge course में आज हम कक्षा सात english के बारे में बात करेंगे। तो english की डे वन, डे टू और डे थ्री की activities किस प्रकार से आप लोगों ने करनी है उसे मैं आपको समझाने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं डे वन की activities के साथ। तो डे वन में सबसे पहले हमने अपने Bridge course में डेली जब तक भी ये Bridge course चलेगा हमने सुबह ध्यान की प्रक्रिया बहुत आवश्यक रूप से करनी है। तो इसमें माइंडफुल ब्रीदिंग की हमारी एक्सरसाइज है जिससे हम अपने आप को पढ़ाई के लिए तैयार कर पाएंगे और ख़ुद को बहुत तरोताज़ा महसूस करेंगे। तो ये मैंने आपको जो इसमें लिखे हुए हैं इन स्टेप्स को आप फॉलो करेंगे और अपने सांस को धीरे धीरे अंदर लेंगे, धीरे धीरे बाहर छोड़ेंगे और हवा को आते जाते हुए महसूस करेंगे। ठीक है, अगर आपका ध्यान भटक रहा है तो आपने घबराना नहीं है, फिर से अपने सांस पे ध्यान लगाना है। तो ये अभ्यास आपने दो मिनट तक करना है, डेली करना है सुबह पढ़ाई से पहले। ठीक है, तो अब बात करते हैं activity टू की। Activity टू है हमारी पिक्चर टॉक। इसमें एक ये पिक्चर दी हुई है, इसके बारे में हमने बात करनी है। पिक्चर को ध्यान से आपने देखना है। उसके बाद कुछ यहाँ पे प्रश्न दिए हुए हैं, उनके आंसर आपने अपनी कॉपी में लिखने हैं। जैसे इसके यहाँ पे प्रश्न है कि what do you see in the picture, आप इस पिक्चर में क्या देख रहे हैं। तो वी सी ट्रीज़ हैं, रोड है, two mens talking with each other, one hut है। तो जो भी आपको इसमें दिख रहा है कॉमा कॉमा करके आप इसमें लिखते जाइए। जैसे एक चीज़ आपको दिखी, फिर कॉमा, दूसरी चीज़, कॉमा, तीसरी चीज़, इस तरीके से आप इसमें लिख लेंगे। अब आता है how many people are there, यहाँ पे कितने लोग हैं, तो देयर आर टू पीपल हमें दिख ही रहे हैं। ठीक है, तो इसका आंसर दे देंगे। What are the two man doing, ये दो लोग क्या कर रहे हैं, the two man are talking with each other. ठीक है, what is the old man holding, तो ओल्ड मैन ने अपने हाथ में क्या पकड़ा हुआ है, तो एक स्टिक सी इसके हाथ में दिख रही है, तो वो आप उसका आंसर देंगे the old man hold a stick in his hand. इसके बाद can you guess what they are talking about, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि किस बारे में बात कर रहे होंगे। तो अनुमान तो ये भी हो सकता है कि कुछ पीछे पेड़ हैं, कुछ टहनियाँ गिरी पड़ी हैं, तो ये शायद पहले दिन जो तूफ़ान आया होगा उसके बारे में भी बात कर सकते हैं, या कुछ और भी जो आपको लगता है, तो they might be talking about the yesterday night storm आप इसमें लिख सकते हैं, या और भी जैसा आपको लगे, जो चीज़ें आप इनको देखते हुए कि पेड़ हैं, टहनियाँ हैं, आदमी है, इसके हाथ में कुछ है, पीछे एक झोपड़ी है, तो इन सब चीज़ों को सोच के किस बारे में बात कर रहे होंगे आप एक सेंटेंस इसमें लिख सकते हैं।
इसके बाद आपका डे वन का जो एक्सरसाइज है वो इतनी है, ख़त्म हो जाती है। अब हम आते हैं अपने डे टू की एक्सरसाइज में। डे टू डे टू में भी हमने अपने दिन की शुरुआत जो है वही माइंडफुल ब्रीदिंग के साथ करनी है। इसके बाद हमारी आज की जो एक्सरसाइज शुरू होती है activity one use of capital letters कि कैपिटल लेटर्स का प्रयोग हम अपने सेंटेंस में कैसे करते हैं और कहाँ कहाँ पे करते हैं, इसके बारे में हमें पता होना चाहिए। तो कैपिटल लेटर्स को यूज़ करने के लिए इसने तीन बातें, चार बातें इसमें बताई हुई हैं कि जैसे at the beginning of the sentence कि किसी वाक्य को शुरू करते समय फॉर प्रॉपर नाउन्स व्यक्तिवाचक संज्ञा, जहाँ पर भी व्यक्तिवाचक संज्ञा आएगी, वहाँ पे भी कैपिटल लेटर का प्रयोग होगा। फॉर आई आई का प्रयोग करते समय कैपिटल लेटर यूज़ होगा और फॉर एब्रीविएशन यानी कि शॉर्ट फॉर्म्स का यूज़, जहाँ पे भी कोई शॉर्ट फॉर्म आएगी, वह सेंटेंस के बीच में भी आएगी तो वहाँ पे उसका कैपिटल लेटर से ही डिनोट होगा। अब इसने यहाँ पे कुछ सेंटेंस दिए हुए हैं। इन सेंटेंस को आपने अपने कॉपी में लिखना है और ध्यान देना है कि जहाँ पे कोई अगर गलती इस सेंटेंस में हुई है तो उसको आपने ठीक करते हुए लिखना है और अगर गलती नहीं है तो उसको एज इट इज़ लिखना है। जैसे Neha had an alarm clock तो इसका जो सही सेंटेंस है वो आपने इस स्पेस जो दिया हुआ है यहाँ पे लिखना है। तो नेहा का एन कैपिटल है, बिल्कुल ठीक है, और बाकी इस सेंटेंस में कोई मिस्टेक नहीं है। सेकंड सेंटेंस है we visited our grandfather last Sunday. अब वी वी सेंटेंस का स्टार्ट हो रहा है तो इसने डब्लू को स्मॉल बनाया है तो आपने इसको कैपिटल कर देना है। संडे क्योंकि एक प्रॉपर नाउन है तो इसने संडे का एस कैपिटल लिखा है, ठीक लिखा है। इसी प्रकार हिमालयाज का एच कैपिटल है, बिल्कुल ठीक लिखा है। फेब्रुवरी का एफ़ कैपिटल है, माई एम से शुरू हो रहा है, कैपिटल लेटर में है। अब यहाँ देखिए द गंगा लिखा है तो द क्योंकि गंगा के लिए द आता है, गंगा अपने आप में एक ही नदी है तो द आ गया, आगे से टी कैपिटल है और गंगा क्योंकि एक नदी का नाम है तो उसका जी भी कैपिटल है। हिमालयाज क्योंकि एक पर्वत का नाम है तो उसका एच भी कैपिटल है। Madhu can speak English, Madhu का एम कैपिटल है और इंग्लिश एक लैंग्वेज का नाम है तो ई कैपिटल है, बिल्कुल ठीक लिखा है। Mister Shah teaches us maths, maths एक सब्जेक्ट का नाम है तो एम कैपिटल है और सेंटेंस के स्टार्टिंग में मिस्टर शाह है तो एम कैपिटल है। I study in G I C Almora, I अपने लिए लिखा है तो आई कैपिटल है। जी आई सी क्योंकि एब्रीविएशन सेंटेंस है तो G I C stands for government inter college, तो इसलिए ये जी आई सी तीनों कैपिटल में है। इसी प्रकार एम बी बी एस के चारों अल्फ़ाबेट्स कैपिटल में, तो आपने इसको अपनी कॉपी में नोट कर लेना है। तो ये डे टू की एक्टिविटी आपकी पूरी हो जाती है। अब हम डे थ्री की बात करते हैं। डे थ्री में हमने क्या करना है, माइंडफुल ब्रीदिंग के साथ अपने दिन की शुरुआत करनी है। उसके बाद एक यहाँ पे एक पोएम हमें दी हुई है।
इसका जो टाइटल है वो ऑल बट ब्लाइंड है। ये तो एक पोएम यहाँ पे दी हुई है और ये हमसे बोलते हैं कि इस पोएम में जो तुकांत शब्द हैं, यानी कि जो राइमिंग वर्ड्स हैं, उनको हमने छांटना है। जैसे all the blind in his chambered hole gropes for worms the four cloud mole. अब ये जैसे होल है, इसका राइमिंग वर्ड है मोल। आगे स्काई और बाई, ये राइमिंग सेंटेंस है। ऐसे ही डे एंड वे, ये भी राइमिंग सेंटेंस है। और मी एंड बी, ये भी राइमिंग है। तो आपने इनको चेक करना है और ये जो यहाँ पे स्पेस है, इस स्पेस में आपने ये राइमिंग वर्ड लिखने हैं। यहाँ पे स्काई तो यहाँ पे बाई, है ना। इस तरीके से आपने ये राइमिंग वर्ड जो भी मिल रहे हैं यहाँ पे आपने लिख देने हैं। तो ये आपकी पहली activities हो गई। इसके बाद activities 2 में बोल रहे हैं कि make meaningful sentence from the above words. अब यहाँ पे हमने जो चार वर्ड्स ये लिखे हुए हैं, इनसे हमने एक एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है और वो सेंटेंस हमने यहाँ पे लिखना है। ये स्पेस जो है, यहाँ पे पहला सेंटेंस, दूसरा सेंटेंस, तीसरा सेंटेंस, चौथा सेंटेंस। तो जो भी सेंटेंस आएंगे वो हमने यहाँ पे लिखने हैं। इन चार, यहाँ पे जो हमने जो चार वर्ड्स लिखे हैं उनसे बनाने हैं हमने सेंटेंस। जैसे यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि स्काई और बाई, ये स्काई है, ये बाई है, तो हमने यहाँ पे स्काई लिखा होगा यहाँ पे। तो हम जब इसका सेंटेंस बनाएंगे तो स्काई से रिलेटेड एक हम सेंटेंस बनाएंगे, ठीक है। तो जैसे the birds fly in the on the sky, ठीक है। तो आप यहाँ पे सेंटेंस को लिख सकते हैं इसी प्रकार से, ऐसी दूसरा, तीसरा, इस तरीके से आपके सेंटेंस यहाँ पे बन जाएंगे। तो ये आपकी activities 2 है। तो इस तरीके से हमारा डे 1, डे 2 और डे 3 का काम पूरा हो जाता है। तो आपने इस काम को अपनी कॉपी में करना है और मुझे काम को शेयर करना है। ओके बच्चों।